हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम करने वाले हैं ईवीएस को क्लास 5 NCERT का चैप्टर नंबर 1। दोस्तों, इस चैप्टर का नाम है कैसे पहचाना चींटी ने दोस्त को। इसमें दोस्तों बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और इस ही एक चैप्टर से अगर आप सीटेट का एग्ज़ाम देने वाले हैं या यूपी टेट का एग्ज़ाम या किसी भी टीचिंग लेवल का एग्ज़ाम देते हैं तो कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर में देखने को इस एक चैप्टर से देखने को मिलते हैं। और दोस्तों बिल्कुल ज़्यादा माइंड नहीं लगाना पड़ेगा आपको, बस चित्रों के माध्यम से पूरा चैप्टर आप एक बार देख लीजिए, आपके माइंड में सब कुछ घुस जाएगा और आप उन सभी चीज़ों को हमेशा याद रखेंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मेन मेन पॉइंट हम पढ़ेंगे, ज़्यादा कुछ पढ़ेंगे भी नहीं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए बहुत बेहतरीन तरीके से चित्र बने हैं। इस पक्षी को ये बच्चे देख रहे हैं और क्या सोच रहे हैं, क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है? अब इनके साथ क्या हो गया ये देखिए, इनके साथ हुआ ये कि जब तुम, इन्होंने कहा कि क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है, तुम स्कूल के मैदान में बैठे खाना खा रहे हो और एक चील फुर्ती से आकर तुम्हारी रोटी ले गई। ठीक है, या फिर यहाँ पे इन्होंने देखो क्या कहा है कि तुम एक सोते हुए कुत्ते के पास से गुजरे और जैसे ही वहाँ से गुजरे झट से उसके कान खड़े हो गए। तो ये सब प्रतिक्रियाएँ जो जानवरों में होती हैं उसके बारे में इस चैप्टर में सिखाने की कोशिश करी है। अब यहाँ पे आते हैं मेन चैप्टर जो चींटी पर दिया गया है। कहते हैं खाते समय तुमसे कुछ मीठा ज़मीन पर गिर गया और कुछ ही पल में वहाँ पे आप क्या देखते हो, बहुत सारी चींटियाँ आ जाती हैं। तो ऐसा क्यों होता है ये सोचकर आपको बताना है। अब यहाँ पे एक पॉइंट अच्छे से ध्यान दीजिए, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं कि जानवर भी देखने, सुनने, सूंघने और महसूस करने की शक्ति होती है जानवरों में। कोई जानवर मीलों दूर से शिकार को देख सकता है, कोई हल्की से हल्की आहट को भी सुन सकता है, कोई जानवर अपने साथी को सूंघ कर ढूंढ लेता है। ना जानवरों की, कह रहे हैं ना जानवरों की भी दुनिया अजब अजब दुनिया है जानवरों की। तो यहीं से भी क्वेश्चन कुछ बनते हैं। अब हम आगे देखते हैं क्या क्या इस चैप्टर में हमें पढ़ना है। देखिए ये देखिए चींटियों की एक श्रृंखला बनी हुई है, चींटियां लाइन से जाती हैं, ऐसा क्यों? तो यहाँ पे थोड़ी सी बातें देखिए। कह रहे हैं कैसे पहचाना साथी को। एक चींटी अपने रास्ते चली जा रही थी, अचानक अपने सामने दूसरी टोली की चींटियों को देखकर वह झट से अपने बिल की तरफ क्या हुई, वापस दौड़ी आई। अब बिल के बाहर एक चींटी क्या कर रही थी, पहरा दे रही चींटी ने उसे पहचान लिया और उसे बिल में घुसने दिया। तो भाई ये पहरा देने वाली चींटी ने कैसे पहचान लिया कि ये मेरे ही ग्रुप की चींटी है, उसको अंदर कैसे जाने दिया? और इस वाली चींटी ने ये दूसरी जो श्रृंखला जा रही थी ये कैसे पहचान गई, ये दूसरी चींटियाँ हैं, मेरी वाली जो समूह है, ग्रुप है, उसकी चींटियाँ नहीं हैं। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान से देखनी है। कह रहे हैं कि इस चींटी को कैसे पता चला कि सामने वाली चींटियाँ दूसरी टोली की हैं, वही बात मैंने बताई आपको। पहरेदार चींटी ने इस चींटी को कैसे पहचाना, तो ये सब बातें आपके माइंड में या बच्चों के माइंड में आती हैं, इनको ध्यान से देखिए। सबसे पहले देखिए यहाँ पे दोस्तों पेडागॉगी के भी क्वेश्चन आपके अच्छे से बन जाएंगे, इनको अगर ध्यान से आप पढ़ लेते हो। कह रहे हैं कि इस उम्र के बच्चों में जानवरों के प्रति उत्सुकता होती है, उनके अनुभवों को शामिल करने से चर्चा जो होती है वह रुचिपूर्ण हो जाएगी। कई ऐसे अवलोकन होते हैं जिनके लिए बच्चों को धीरज और बारीकी से देखने का अभ्यास कराना होगा। तो बात को समझिए, बच्चों के अनुभवों को हमें शामिल करना चाहिए, इस बात पर यहाँ पे आपको जानकारी दी गई है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब ध्यान से बिना किसी चींटी को नुकसान पहुंचाए उस कतार के बीच में एक पेंसिल से कुछ दूर चींटियों का रास्ता रोकिए। जैसे आपने भी बचपन में किया होगा, बहुत सारी चींटियां जा रही हों तो यहाँ पे एक कैसे कुछ रख दिया होगा, तो चींटी क्या करती है, ऐसे जा करके फिर ऐसे जा करके फिर ऐसे जाने लगती है। तो यही बात यहाँ पे बताई गई है। कह रहे हैं कि बहुत साल पहले एक वैज्ञानिक ने इसी तरीके के कई प्रयोग किए थे। वे इस नतीजे पर पहुँचे कि चींटियां चलते समय ज़मीन पर कुछ ऐसा छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे वाली चींटियों का रास्ता मिल जाता है। तो यही जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब देखें दोस्तों, कह रहे हैं क्या अब आप बता सकते हैं जब तुमने पेंसिल से चींटियों का रास्ता रोका तब उनके ऐसे व्यवहार का रीजन क्या था। तो ये सब बातें तो आप अपने माइंड में सोचिए। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या बनता है, यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं कि कुछ नर कीड़े मकोड़े अपनी मादा कीड़े की गंध से उसकी पहचान कर लेते हैं। वो होता है देखो रेशम का कीड़ा। रेशम का कीड़ा क्या कह रहा है, मैं रेशम का कीड़ा हूँ, मैं अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता हूँ। यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है। फिर यहाँ पे आइए, क्या तुम कभी मच्छरों से परेशान हुए हो? डेली परेशान होते हैं। सोचो उन्हें कैसे पता चलता होगा कि तुम कहाँ हो। मतलब अंधेरा होता है फिर भी मच्छर जान जाता है कि आप कहाँ हो और आपको काट लेता है। तो ऐसा क्यों? देखिए मच्छर तुम्हारा जो शरीर की गंध होती है, एक जो शरीर की गंध खासकर जो पैरों के तलवे की गंध होती है और तुम्हारे जो शरीर की गर्मी होती है उससे क्या करता है, आपको ढूंढ लेता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन मच्छर के बारे में पूछा जाता है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये देखिए कुत्ता बना हुआ है, पेड़ के नीचे कुछ सूंघ रहा है। तो यहाँ पे बात बोली गई है कि क्या तुमने कभी किसी कुत्ते को इधर उधर कुछ सूंघते हुए देखा है? सोचो कुत्ता क्या सूंघता है, ये तो आपने देखा ही होगा। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है उसको ध्यान दीजिए कि सड़कों पर कुत्तों को भी अपनी जगह बटी होती है। जो सड़क पर कुत्ते होते हैं उनकी अपनी अपनी जगह बटी होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मल मूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता, जैसे ये इस कुत्ते का इलाका है, यहाँ ये जब बाहर कहीं खाने पीने चला गया, अपना जैसे मूवी वूवी देखने चला गया, तो यहाँ पे कोई दूसरा कुत्ता आया और यहाँ पे जो है उसका अ, समझ लीजिए कि मलमूत्र फैला दिया, तो ये जब आएगा यहाँ पे तो यहाँ पे इसको ये सूंघेगा तो इसको पता चल जाएगा कि मेरे इलाके में कोई कुत्ता आया था। तो फिर ये अपना ग्रुप बुलाएगा और यहाँ पे जो है ऐसे खड़ा हो जाएगा कि अब दोबारा आएगा तो मैं इसको काटूंगा। यही सब तो इनका सिस्टम चलता रहता है कुत्तों का, ठीक है। तो इतनी बात तो हम यहाँ से समझ लेते हैं। तो अब देखिए जहाँ हमको मेन मेन जो पढ़ना है वो ये, ये देखिए एक बात यहाँ पे लिखी है, छोटी छोटा सा एक यहाँ पे ये दिया है कि ये कोई लेडीज़ हैं, इन्होंने क्या किया कि बच्चे की पॉटी ये साफ़ करनी, देखो इनको कितनी ज़्यादा गंध आ रही है। और नॉर्मली आपने देखा होगा ऐसा होता है तो जो मम्मी लोग होती हैं उनको इतना ज़्यादा क्या होता है, म-, मतलब नहीं रहता है, मतलब वो क्या करती हैं उनको इतनी ज़्यादा गंध नहीं आती है। इसके बारे में यहाँ पे एक छोटी सी बात ये बोली गई है कि सुशीला थी वो, तो सुशीला का उन्होंने उदाहरण दिया है। ये बात लाइन छोड़िए, यहाँ पे देखिए कि अक्सर हम किसी गंध में गंध से तब परेशान होते हैं जब हमारा मन उसको गंदा मानता है। अगर हम मन बना लें तो वही गंध उतना परेशान नहीं करती है। इस बात पे थोड़ा शिक्षक संकेत देंगे बच्चों को, इस बात को समझना है आपको, इस पे पेडागॉजी के क्वेश्चन आ जाते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे देखें कैसे देखा। देखिए किसी पक्षी, अगर हम बात करें किसी ऐसे पक्षी का नाम लिखो जिसकी आंखें सामने की तरफ हो। आपने ऐसा कोई पक्षी देखा है जिसकी आंखें सामने की तरफ हों? ऐसे कुछ पक्षियों के नाम लिखो जिनकी आंखें सिर के दोनों तरफ होती हैं। इन पक्षियों की आंखों का आकार उनके सिर की, सिर की तुलना में कैसा होता है, ये सब माइंड में आपको सोचना है। अब मेन पॉइंट यहाँ पे आपको देखना है, ये चीज़ देखिए कि ज़्यादातर पक्षियों की जो दोस्तों आंखें होती हैं वो उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। ये देखो चित्र बने हैं यहाँ पे, देखो सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। जब ये बिल्कुल सामने तब इनकी आंखें दोनों एक ही चीज़ पर होती है। ये बात समझिए, जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें क्या करती हैं, एक ही चीज़ पर होती हैं। तुमने देखा होगा कि कई पक्षी अपनी गर्दन क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा हिलाते हैं। ऐसा क्यों, तो जानिए। ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली जो होती हैं वो घूम नहीं सकती हैं, वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। तो इतना कुछ यहाँ से आपको पढ़ लेना है, इस पे क्वेश्चन आपके बन ही जाते हैं। यहाँ पे कुछ शिक्षक संकेत देखिए दोस्तों, कहते हैं पक्षी जब दो, दोनों आँखों, आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है, और जब अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनका, उन्हें दायरा बढ़ता है, मतलब उनका देखने का दायरा बढ़ता है। पक्षियों के सिर पर उनकी आँखों की स्थिति का अवलोकन करने से बच्चों को यह बात समझ, समझने में आसानी होगी। एक आंख बंद करके अपने साथी के एक्शन को देखकर बच्चों को यह अनुभव कराएं कि दोनों आंखों से देखने पर देखने के दायरे में अंतर आता है। कहने का मतलब है, जैसे ये आप खड़े हो यहाँ पे, आपने अपनी ये वाली आंख बंद कर ली, ये वाली आंख बंद कर ली और आपका दोस्त यहाँ कुछ कर रहा है, तो इसको देखने के लिए आपको मुड़ना पड़ेगा, इसको देखने के लिए आपको मुड़ना पड़ेगा। और बाई चांस आपने दोनों आंखें खोल रखी है तो आपको फिर दायरा जो होगा वो बढ़ जाएगा आपका देखने का। तो ये बात यहाँ पे समझाई गई है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं कि देखिए जो चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी होते हैं वो हमसे 4 गुना ज़्यादा दूर देख पाते हैं। ये क्वेश्चन तो बनते ही हैं, आपको पता भी होगा। जो चीज़ें हमें 2 मीटर की ऊंचा, 2 मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है, वही चीज़ ये पक्षी 8 मीटर की दूरी से देख पाते हैं। इस बात को ध्यान रखिए। अब यहाँ पे कुछ मज़ेदार बात और देखिए कि जैसे हमें इतने सारे रंग दिखाई देते हैं उतने रंग जानवरों को नहीं दिखाई देते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। देखो इन जानवरों को चित्र कैसे दिखाई देते हैं, ये देखो, ये वाला देखो जानवर केवल सफ़ेद और काला देख रहा है, इसको देखो इत-, ऐसे रंग दिख रहे हैं, इसको देखो ऐसे रंग दिख रहे हैं, इसको देखो सब कुछ दिख रहा है, है ना। तो कहने का मतलब है आम तौर पर यह माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं और रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देख पाते हैं। इस पे बहुत क्वेश्चन उल्लू से रिलेटेड बनता है, आपको पता होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, कह रहा है कि आपने देखा होगा कि जो पक्षी होते हैं उनके कान नहीं दिखाई देते हैं, उनके बाहरी कान छोटे-छोटे छेद जैसे होते हैं, ठीक है, जो पंखों से ढके रहते हैं। इसके अलावा कई सारे जानवर आपने ऐसे देखे होंगे जिनके बाहरी कान हमारे बाहरी कानों से बड़े होते हैं, जैसे कि हाथी को आप देख लीजिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ ये बताई गई है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, कि देखो ये बच्चा यहाँ पे ऐसे ढम ढम मार रहा है और अपने कान से आवाज़ को सुनना है। तो इसी तरीके से सांप भी जो होता है सुनता है। सांप के दोस्तों क्या होते हैं, सांप भी कुछ ऐसे ही सुन पाता है, उनके बाहरी कान नहीं होते हैं, ज़मीन पर हुए कंपन से ही वो सुन पाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है। अब देखिए दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट बातें ये हैं कि अलग-अलग आवाज़ें जानवरों को जब कुछ खतरा होता है तो वो कैसे अलग-अलग आवाज़ें निकालते हैं, इसको समझिए। जैसे ये देखिए लंगूर है, तो जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत, जैसे कि चीता आ रहा उसके पास या शेर आ रहा हो, तो देखकर एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संकेत दे देता है या संदेश देता है। इस काम के लिए पक्षी भी खास आवाज़ निकालते हैं, आपने देखा होगा। देखिए प-, कुछ पक्षी अलग-अलग खतरों के लिए अलग-अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरी तरह की। अब देखिए पक्षी जैसे ज़मीन में बैठा है और ये वाला पक्ष-, कोई जानवर यहाँ पे आ रहा है और ये वाला पक्षी, कई सारे पक्षी जन-, ज़मीन में बैठे हैं, ये इसको नहीं देख पा रहे, ये देख ले रहा है। अगर इनकी आवाज़ एक ही जैसी होगी तो वो क्या समझ पाएंगे कि ज़मीन से आ रहा है कि ऊपर से आ रहा है, है ना, बात को तो समझ रहे हो। तो इस तरीके से उनकी आवाज़ अलग-अलग होती है। अब यहाँ पे एक बात को ध्यान दीजिए कि मछलियाँ जो होती हैं वो खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से दे देती हैं, ये भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट बन जाता है। फिर यहाँ पे तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है कि कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगलों में रहते हैं और जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है। इस बात को दोस्तों ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे देखिए दिया गया है कि 2004 दिसंबर में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई थी। उन्होंने फिर अपना पूरा इलाका खत्म कर, मतलब खाली कर दिया था, जिसकी वजह से इस सुनामी के कहर से वो प्रजाति क्या हुई, खतरे से बच गई थी, है ना। तो यह देखिए, फिर जो डॉल्फिन होता है इसके बारे में एक इम्पॉर्टेंट बात लिखी है कि डॉल्फिन भी दोस्तों अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बात करती है। वैज्ञानिकों का यह मानना है कि कई जानवरों को अपनी पूरी भा-, कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा होती है। तो इस बात को आपको क्या है समझ लेना है। अब कुछ चीज़ें देखिए दोस्तों, यहाँ पे कह रहा है कि जिस तरह पक्षी पर, यहाँ इसको जो छोड़ दीजिए, यहाँ पे आइए संकेत कि कितना सोएं। देखिए होता क्या है कि बहुत से जानवर किसी खास मौसम में लंबी नींद में चले जाते हैं, लंबी भी इतनी कि महीने तक दिखाई नहीं देते हैं। जैसे कि आप देखोगे सर्दियों में छिपकलियां नहीं दिखाई देती हैं। अब यहाँ पे एक शिक्षक संकेत दिया गया है कि पाठ में कुछ जानवरों के लिए दी-, उदाहरण दिए गए हैं, जिनमें उनकी संवेदनशील ज्ञानेंद्रियों की बात की गई है, पर इस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है संवेदनशील ज्ञानेंद्रियों का, और नहीं किया गया है। और अन्य जानवरों के ऐसे ही व्यवहार के बारे में जानने के लिए बच्चों को अखबार पढ़ने व टीवी पर उपयुक्त कार्यक्रम देखने के लिए प्रेरित करना चाहिए। ठीक है, चलिए ये तो बड़े फेमस हैं स्लॉथ मियाँ। स्लॉथ के बारे में क्वेश्चन क्या बनता है देख लीजिए, पूरी बात इनसे संबंधित। ये भालू जैसे दिखते हैं दोस्तों, ये भालू है नहीं, पर ये एक दिन में करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे लटक कर मस्ती में सोते रहते हैं। ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर पलते हैं, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब ये अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ों पर क्या करते हैं, जाते जाते हैं। लगभग 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में मुश्किल से आठ पेड़ों पर दोस्तों ये घूमने की तकलीफ उठाते हैं और ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ों से नीचे उतरते हैं। तो इतनी बातें स्लॉथ के बारे में आप जान लीजिए। तो कथन आपसे पूछे जाते हैं, सारे के सारे आपके सही हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे <clears throat> बहुत से जानवरों के सोने के कुछ दिए गए हैं। देखिए ये पूरा ऐसा 24 घंटे का दिया है, इसमें 12 वो बने हैं और एक के लिए 2 घंटा है। तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सा जानवर कितनी देर सोता है। जैसे ये देखिए गाय है, तो ये गाय के लिए देखिए 2 बने हैं तो ये 4 घंटा, अजगर के लिए देखिए 3 छोड़ दिए गए तो 9 18 घंटा। इस तरीके से आपको वैसे पूछा नहीं जाता है कभी, बाकी आप थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए। यहाँ पे आइए दोस्तों, कुछ शिक्षक संकेत आपके लिए लिखे हैं कि जानवरों के सोने और जगने के समय को 24 घंटे की घड़ियों में बताकर बच्चे तिहाई चौथाई आदि की समझ का उपयोग भी करेंगे। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो सोने वाली घड़ी के बारे में बताया उससे बच्चे इनमें से कौन सी चीज़ सीख सकते हैं। तो जैसे पूरा है तो इसका एक तिहाई, दो तिहाई, चार तिहाई, ये सब बातें भी सीख सकते हैं। ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। अब दोस्तों बाघ से रिलेटेड देखिए क्वेश्चन कौन कौन से पूछे जाते हैं। सबसे पहली बात, बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है, इस बात पे ध्यान रखिएगा। बाघ की दोस्तों जो मूछें होती हैं वो हवा में हुए कंपन को भाप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। इसके अलावा बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते हैं। यह इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को झट से पहचान लेता है, फिर उस इलाके में घुसना है या नहीं ये बाघ की मर्जी पर डिपेंड करता है। आगे देखिए, बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता है। गुस्से में अलग आवाज़, बाघिन को बुलाता है तो अलग आवाज़, कभी कराहता है कभी गुर्राता है तो अलग आवाज़।
बाघ का गुर्राना लगभग तीन किलोमीटर तक सुना जा सकता है। यहाँ पे देखिए, बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ में दोस्तों अंतर भाप लेता है। बाघ के दोनों जो कान होते हैं वो बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा है कि बाघ इतना सतर्क जानवर है, लेकिन इसके बावजूद आज वह क्या है, खतरे में है। ठीक है, अब यहाँ पे पॉइंट आउट करिए थोड़े से कि क्या तुम जानते हो हाथी को उसको दांतों के लिए, गैंडे को सींग के लिए, शेर को मगरमच्छ, शेर मगरमच्छ और सांप को उनकी खाल के लिए दोस्तों मार दिया जाता है। कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए दोस्तों मार दिया जाता है और जो जानवरों को मारते हैं उन लोगों को शिकारी कहते हैं। देखिए सबसे ज़्यादा खतरनाक तो इंसान ही है। जानवर देखिए बाघ इतना ज़्यादा खतरनाक होने के बावजूद भी मार दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा लिखा है कि हमारे देश में बाघ और कई अन्य जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खतरा है। हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कार्बेट नेशनल पार्क, राजस्थान में भरतपुर जिले में घाना। इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ के लोग जानवरों या जंगल को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते, बात को ध्यान रखिएगा। तो इतना कुछ दोस्तों यहाँ से देखा हम लोगों ने। अब थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं कि बाघ व अन्य जानवरों की संख्या कम होने के कारण पोचिंग जंगलों का विनाश, आवास बनाने के लिए जंगलों में आग पर चर्चा करने से अपने बच्चे बॉक्स में दी गई जानकारी को समझ सकेंगे। तो ये तो चलिए हटाइए, कुछ नहीं मतलब है। अब देखिए ये चित्र चित्र बनाने वाला कुत्ता देखिए चित्र से बना दिया, इस पे भी शायद कभी क्वेश्चन पूछ दे कि इनमें से कौन सा ईवीएस के टॉपिक में ऐसा बनाया गया था, कुछ भी भैया पूछ सकते हैं NCERT से रिलेटेड। तो देखिए दोस्तों ये वाला जो पहला चैप्टर था उसमें कितनी सारी चीज़ें आपको पता चल गई, स्लॉथ के बारे में पूरी चीज़ें पता चली, इसके अलावा जो है चील, उल्लू, इन सब चीज़ों के बारे में पता चला है ना, और आपको लंगूर के बारे में, मछली के बारे में, डॉल्फिन के बारे में सब पता चला, चींटी के बारे में दोस्तों पता चला। तो ये ही तो सब क्वेश्चन आपके सीटेट के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसी तरीके से मैं डेली आपके लिए अब एक वीडियो NCERT का दोस्तों लेकर आऊँगा ईवीएस से संबंधित, कभी एक चैप्टर कभी दो से तीन चैप्टर भी एक वीडियो में लेकर आऊँगा, जैसा कि सीटेट का एग्ज़ाम सभी का लगा हुआ है। तो आप इन सारे वीडियोस को देखा करिए और आपके एग्ज़ाम में जो ईवीएस पूछी जाती है इससे बाहर पूछी भी नहीं जा रही है, जिससे आपके तीस में तीस नंबर अच्छे से आ सकें।
पेडागॉगी भी दोस्तों यहीं से कवर हो जाएगी, आपके NCERT से ही आती है और कहीं से नहीं पूछी जाती है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जैसे डेली नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ में दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वो उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए। जैसे हम डेली पीडीएफ आपको वहाँ पे प्रोवाइड कराते रहते हैं तो आप उससे अपना रिवीजन कर पाएँ। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही रखता हूँ, धन्यवाद।